नमस्कार दोस्तों स्वागत करतों आप सभी को टिकिराच यूटूब चैनल पर आजके इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप IDFC बैंक या फिर किसी भी बैंक एकाउंट का एड्रेस को कैसे आप चेंज कर सकते तो दोस्तों जानने के लिए इस वीडियो को शु सब्सक्राइब चारिस करना तो दोस्तों यहां पर मैं आप को बता देता हूं कि यहां पर आप दो तरीकेसे अपना एड्रेस जो है वह आप यहां पर बदल सकते देखिए लगबक जूस्यादा तर बंक में क्या होता है कि आपको KYC फॉर्म जो होता है वह आपको होता है ठीक है लगबख हर बैंक में वो आपको customer request form जिसे KYCB कहते है वो आपको बढ़ना होता है ठीक है दूसरा तरीका जो है दूसरा तरीका आपको letter लिखना है bank को specifically कि आपको सिर्फ address change करना है ठीक है तो दोस्तों कैसे आपको यह लिटर लिखना है कैसे submit करना है वो सारा कुछ में आपको अभी फिलाल बताने वाला हूँ तो दोस्तों यहां पर आपको क्या करना है सबसे पहले तो आपको heading में लिखना है यहां पर to the branch manager उसके बाद में आपका bank का नाम लिखना है ठीक है और उसके बाद में आपको यहां पर branch name लिखना है आपका ब्रांच का नाम जो है वो आपको लिखना है उसके बाद में ब्रांच का address अपको यहांप में दोस्तों यहांप को Dear sir या फिर maim जो भी है opening आपको यहां पर लिखना है उसके बाद में subject आपका रहेगा request regarding change of address दे सकते है ठीक है यह आपको देना है उसके बाद में आपको नीचे पर लिखना है paragraph में This is to inform you that I have recently relocated to Delhi from Gurgaon केने का मतलब यह है कि यहाँ पर आप जो है relocated हो चुके है Delhi में गुरगाओं से पहले आप गुरगाओं में रहते थे अभी Delhi में आ चुके है तो यह आपका हिसाब से आप जहाँ पर shift हो गए है वो आपका हिसाब से यहाँ पर लिख लीजेगा ठीक है उस उसके बाद में I have a saving account in your bank account number आपको यहाँ पर बरना है और उसके बाद में I would request you to update this information in your records the information provided below is regarding my change of address उसके बाद में आपको old address यहाँ पर लिखना है और यहाँ पर पुराना address यहाँ पर full address आपको यहाँ पर लिख देना ठीक है उसके बाद में यहाँ पर new address लिख के आपको यहाँ पर यहाँ पर जो है आपको नया वाला address आपको यहाँ पर बरना है ठीक है यहाँ पर नया वाला address बर दीजेगा उसके बाद में नीचे में आपको लिखना है if you have any query regarding the location or direction of the address feel free to contact me I will be leaving residing at the new address provided so please send all the correspondence on this address ठीक है उसके बाद में आपको यहाँ पर thanking you दे देना है ठ चाहो तो नीचे में यहाँ पर अपना account number दे सकते हो CIF number दे सकते हो और नीचे में आप अपना mobile number भी दे सकते हो ठीक है उसके बाद में आपका नाम यहाँ पर लिखना है नीचे आपको signature देना है और यह form जाके अपना bank में branch manager को submit कर देना है दोस्तों देखिए बहुत से bank ज जो है आपका address और यहाँ पर लिखा हुआ है यह सारा कुछ जो है आपको काम में आएगा उस वक्त तो आपको simply वही form भर देना है और ज्यादा तर bank में आपको application ही लिखके देना भी होता है ठीक है वह bank to bank depend करता है तो दोस्तों इस प्रकार से जो है आप अपना bank account का address को आस